Hello guys, welcome back to biology learning. Today we are going to learn or discuss about the something about water. So what is water? It's ये जो है मैंने जर्नल पीपीटी बनाई हुई है या जर्नल मैंने करने के लिए वो करा हुआ है। water के बारे में थोड़ा सा जानते हैं इस वीडियो में हम। तो चलिए, जिन्होंने भी अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो मेरा चैनल जाके सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियोस लाइक करें, कमेंट करें अगर अच्छी लग रही हैं तो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्या है हमारा water. हम ये बहुत एक नॉर्मल कॉमन सा टॉपिक है जो कि सब जानते हैं water क्या होता है, कहाँ यूज़ होता है। तो water क्या है, एक ऐसा सब्सटेंस है जिसमें केमिकल एलिमेंट्स हैं। ये दो चीज़ों से मिलके बना है, हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन से मिलके बना है। अगर हम कुछ science के स्टूडेंट्स हैं या जो जानते हैं, इसका फॉर्मूला होता है H two O, which means that hydrogen के दो एटम एंड ऑक्सीजन का एक एटम मिलके बना हुआ है water. और ये किस फॉर्म में, तीन फॉर्म्स में पाया जाता है water. हम तीन फॉर्म्स में है, कौन कौन सी? पहली फॉर्म है गैसियस, दूसरी फॉर्म है liquid और तीसरी फॉर्म है solid स्टेट्स। ये तीन फॉर्म्स में पाया जाता है water. ये एक सबसे most plentiful and essential compound है। इसका कोई टेस्ट नहीं होता, कोई ऑर्डर नहीं होता। ऑर्डरलेस मतलब होता है कि कोई स्मेल नहीं होती, कोई इसका टेस्ट नहीं है। एट अ रूम टेम्परेचर ले, रूम टेम्परेचर इसलिए कि अगर हम कुछ इसमें मिक्स कर देंगे तो ऑर्डर भी आ जाएगा, टेस्ट भी आ जाएगा। हाँ, टेम्परेचर इंक्रीज कर दें या कुछ और डाल दें तो इसमें चेंज हो सकती है, इसलिए यहाँ पर रूम टेम्परेचर है। ये एक इम्पॉर्टेंट एबिलिटी है इसमें, water के अंदर एक इम्पॉर्टेंट एबिलिटी, मतलब एबिलिटी होता है कि ताकत है कि वो और अलग सब्सटेंसेस को और अदर चीज़ों को जो है वो अपने अंदर डिसॉल्व कर सकता है। डिसॉल्व मतलब घोल सकता है अपने अंदर। water की एक ताकत है या बोल सकते हैं इम्पोर्टेंस है, इम्पोर्टेंट एबिलिटी है जो कि समान सब्सटेंसेस को अपने अंदर डिसॉल्व कर सकता है, बहुत सारे सब्सटेंसेस को। दूसरी चीज़, अब water का यूज़ कहाँ कहाँ करते हैं? ड्रिंकिंग में करते हैं, हाउस होल्ड के लिए करते हैं, रिक्रिएशन में करते हैं, industry and commerce commerce use में आते हैं। इंडस्ट्रीज़ में जितनी बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स वगैरह वहाँ पर water का यूज़ होता है। एग्रीकल्चर में करते हैं। water का यूज़ जो है वो थर्मो इलेक्ट्रिसिटी, बिजली बनाने के लिए या कोई एनर्जी बनाने के लिए भी water का यूज़ किया जाता है।
तीसरा, अब ये water cycle क्या है? water cycle क्या होती है? सन, अब इसको नॉर्मली बहुत ही छोटे से या जल्दी से या बोले या बहुत सिंपल लैंग्वेज में समझते हैं कि जैसे अब यहाँ पर से सूरज है, सन है, उससे हीट पड़ी इस पे, जो भी हमारी रिवर है या जितने भी हैं, रेज पड़ी, water ही हीटअप हुआ, उसका टेम्परेचर, water का टेम्परेचर बढ़ा और वो water क्या करा, गैसियस फॉर्म में, अभी यहाँ पर liquid फॉर्म में था, अब यहाँ पर आके गैसियस फॉर्म में चेंज होने लग गया। और जब गैसियस फॉर्म में चेंज हो रहा है तो ये इवेपोरेशन हो रहा है। इवेपोरेशन क्या होता है कि water का गैसियस फॉर्म में चेंज होना, वो इवेपोरेशन कराता है। फिर ये ऊपर जाके इवेपोरेशन से जाके, जैसे मेरा कर्सर है जहाँ पर ये शो कर रहा है इवेपोरेशन हो रहा है, water जो है वो गैसियस फॉर्म में ऊपर जा रहा है और फिर यहाँ पर ऊपर जाके क्या हो रहा है, क्लाउड्स बन रहे हैं उस gas से। उस water जो गैसियस फॉर्म में था उससे क्या हो गई, कंडेंसेशन होने लगी। कंडेंसेशन मतलब क्या होता है कि एक फॉर्म से अब वो कंडेंस ठंडा हो रहा है, ठीक है, तो उससे क्लाउड्स बन रहे हैं, क्लाउड्स बनने लगे। फिर क्या हुआ, क्लाउड्स बन गए, कंडेंसेशन की वजह से क्लाउड्स बन गए। अब क्या है, अब ये जब बहुत ज़्यादा पानी कंटेंट हो गया है तो वो क्या करेगा, प्रेसिपिटेशन करेगा। प्रेसिपिटेशन रेन की फॉर्म में होता है, तो रेन की फॉर्म में क्या हुआ, प्रेसिपिटेशन हुआ। जैसे ही प्रेसिपिटेशन हुआ फिर ये ट्रांसपिरेशन कहला, ट्रांसपिरेशन होएगा, ऊपर यहाँ पर यहाँ लैंड पे आ जाएगा और फिर वापस रिवर मिल जाएगा, फिर से इवेपोरेशन होगा, कंडेंसेशन होगा, फिर प्रेसिपिटेशन होगी। ऐसी हमारी water cycle चलती रहती है। तो अगर हम देखें स्टेज वन, तो इवेपोरेशन एंड ट्रांसपिरेशन क्या है, वही चीज़ बताई हुई है कि सन्स में हीट जो है, एनर्जी हीट अप करता है लेक, रिवर, ओशियंस को या अदर water बॉडीज को करता है, जो कि टेम्परेचर बढ़ा देता है water का। तो उससे क्या होता है, water इवेपोरेट करने लगता है और वो वेपर में, वेपर की फॉर्म में एयर में होने लगता है। जैसे जैसे air currents take the vapour, जैसे जैसे वेपर फॉर्म में बनता जाता है वैसे वैसे वो स्काई पे चला जाता है। और साथ ही साथ प्लांट्स एंड ट्रीज भी जो होते हैं वो water लूज करते हैं एटमॉस्फेयर में, किस फॉर्म में, वेपर की फॉर्म में, जो कि स्काई में जाता है। दूसरा कंडेंसेशन, जैसे जैसे वेपर राइज होने लगता है, बहुत ज़्यादा राइज हो रहा है, वेपर बन रहा है, तो वैसे वैसे टेम्परेचर कूल डाउन करता है और उसको टेम्परेचर कूल डाउन और वो क्या करता है, फिर से वापस कंडेंसेशन liquid में आ जाता है। विंड एंड एयर करंट्स जो हैं फिर वो मॉइस्चर अराउंड करते हैं और क्या फिर कर देते हैं, क्लाउड्स बना देते हैं। थर्ड स्टेज प्रेसिपिटेशन। प्रेसिपिटेशन में क्या होता है, जितने भी विंड का मूवमेंट की वजह से क्लाउड्स की मूवमेंट हुई विंड की वजह से, तो वो क्या करते हैं, आपस में टकराते हैं और वो क्या बन जाता है, water लेडन हो जाते हैं। तो वो क्या करते हैं, डेवलप कर देते हैं रेन्स में। फिर क्लाउड से क्या होने लगती है, रेन हो जाती है और वापस से वो अर्थ सरफेस पे आता है, जिसको हम बोलते हैं प्रेसिपिटेशन। इस वजह से ही अकर इन द रेन के फॉर्म में या स्नो जो निकलता है इस फॉर्म में होता है। और ये हमारे टेम्परेचर कंडीशंस को भी नॉर्मल करता है। दूसरा है, चौथा स्टेज है रन ऑफ और इनफिल्ट्रेशन। इसमें क्या होता है, प्रेसिपिटेशन होएगा और फिर वापस से रन करके ये ओशन, रिवर और ग्राउंड में सब वापस से मिल जाएगा। अब हम ये तो हमने देख लिया water cycle क्या है, यूजेस क्या है। अब हमें बहुत ज़रूरी है कि हम water को कंजर्व करें। water को हम कंजर्व कैसे कर सकते हैं? इन मेथड से हम water को कंजर्व कर सकते हैं। जैसे कि हम एफिशिएंट फ्लश टॉयलेट यूज़ करें जिसमें ज़्यादा पानी नहीं यूज़ होता, या हम जो भी रिपेयर ली पाइप्स वगैरह उनको देखें कि जहाँ कहाँ पर भी रिपेयर हो रहा है उनको वापस से फिक्स कर दें। इससे हमारा जो बहुत पानी वेस्ट होता है तो वो पानी वेस्ट नहीं होएगा। हम जल्दी से ज़्यादा लंबे समय तक शावर ना करें। अब हम क्या कर सकते हैं, convert to water and energy. इसमें हम ऐसे टैप्स यूज़ करें जिसमें थोड़ा सा water जो है वो कर कम रिमूव हो, जिसमें water. हम अवॉइड वेस्टिंग रनिंग water, जो रनिंग हम टैप ओपन करके छोड़ देते हैं और वो पानी बहता रहता है बहता रहता है, उसको अवॉइड कर सकते हैं। हम ऐसी वॉशिंग मशीन यूज़ कर सकते हैं जो कि एनर्जी एफिशिएंट हो, या हम प्लांट्स को जो है वो पानी हम जब दे, जब थोड़ा सा दिन का ठंडा समय हो उस टाइम दे तो वो water कम यूज, प्लांट्स कम water लेंगे। और भी ये कि हम clean driveways and sidewalks with the broom instead of hose, मतलब हम लोग क्या है जो झाड़ू लगाएँ, हाँ, पानी का ना यूज़ करके उससे हम सफाई करें। तो ये कुछ थी हमारे water से रिलेटेड बातें जो मेरे को बतानी थी। तो thank you so much for watching this video. Hopefully you like it, and if you like it then like, subscribe and comment. तब तक के लिए बाय बाय, जल्दी मिलेंगे।